राधे राधे सभी को। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि नवरात्रि में अखंड ज्योत जलाने का नियम क्या होता है। आप सभी को अखंड ज्योत जलानी आती है, आप लोग जला भी लेते हो, उसकी देख रेख भी कर लेते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा महत्वपूर्ण नियम होता है अखंड ज्योत जलाने का, उसके कुछ नियम है, वो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहला नियम ये है कि जो जो भी अखंड ज्योत जला रहा है वो ज़मीन पे गद्दा लगा के सोता है, बिस्तर पे नहीं सोता है, बिस्तर का त्याग करना होता है जो भी अखंड ज्योत जलाता है। और अखंड ज्योत जिस घर में जलती है वहाँ पर उस घर में ताला नहीं लगाया जाता है बिल्कुल भी। घर की देखरेख में कोई ना कोई होना चाहिए, घर के अंदर कोई ना कोई होना चाहिए, ताला नहीं लगना चाहिए। ये तो सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। अगर आपको लगता है कि आप नौ दिन घर के अंदर रह सकते हैं तो ही आप अखंड ज्योत जलाने का निर्णय लीजिए। देखा देखी में कभी ये काम मत करिएगा, क्योंकि माँ भवानी विराजमान होती हैं नौ दिन के लिए घर के अंदर, तो उनको अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। और जब अखंड ज्योत अगर जल रही है तो बिल्कुल भी उनको अकेला नहीं छोड़ना होता। एक तो ताला नहीं लगाना होता, जो अखंड ज्योत की जो देखरेख करता है उसको ज़मीन पर सोना होता है, प्याज लहसुन का आपको पता है त्याग ही करना होता है, नहीं खाना होता है। तो ये दो या तीन ही बातें थी जो महत्वपूर्ण होती हैं बड़ी ही, आपको मैं बता रही हूँ वीडियो के ज़रिए कि अगर आप अखंड ज्योत जलाएं तो ये इस चीज़ का दृढ़ निश्चय कर लीजिए कि घर के अंदर ताला नहीं लगना चाहिए। और अगर किसी को डेट आने की संभावना हो, घर में अगर महिलाएं हैं, अगर आपको लगता हो इन बीच अगर आएगी किसी को डेट, तो अखंड ज्योत बिल्कुल ना जलाएं। इन बातों का आप ध्यान रखेंगे। और नवरात्रि तीन अक्टूबर से है, आप सभी को पता है, तो आप भी ये निश्चय कर सकते हैं कि आपको अखंड ज्योत जलानी है। और अगर जलानी है तो आपको कुछ नियम पता होने चाहिए कि अखंड ज्योत जलाते समय ये बातें आपको ध्यान रखनी चाहिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।